The channel, my name is Rohit. So आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ September full month best hundred plus current affair share करने जा रहा हूँ। किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे वो jkssb का एग्जाम हो, एसएससी का एग्जाम हो, एमटीएस एग्जाम हो, कोई भी अदर एग्जाम किसी भी इंडियन स्टेट का, आपके लिए important current affairs best hundred current affairs में शेयर करूँगा इस September month के। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, एमसीक्यू फॉर्मेट में पूरा वीडियो कवर करेंगे। मैं पीडीएफ भी आपको शेयर करूँगा, बट आई विल रिकमेंड कि सबसे पहले आप वीडियो वॉच कर लें। एट द एंड मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। बाकी आप पहले एक बार रिवाइज यहाँ से कर लीजिए, बाद में पीडीएफ से भी एक बार आप अगेन रिवाइज कर लीजिएगा। That will be more helpful for you. So without further delay शुरुआत करेंगे आज का important full month current affair of September 2024। Recently किसके द्वारा थ्री परम रुद्र सुपर कंप्यूटर इसको बेसिकली अभी रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है बाय आवर प्राइम मिनिस्टर। तो आपको बताना था कि किसके द्वारा कितने थ्री परम रुद्र सुपर कंप्यूटर, ये आपको याद रखना है। Option number B is the correct answer. Additional information मैं आपके साथ सब कुछ शेयर करूंगा। देखो, अगर मैं आपसे पूछूं कि वर्ल्ड का राइट नाउ सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर कौन सा रहेगा, वो है यूएसए का फ्रंटियर, वो आप ज़रूर याद रखें। इंडिया का अभी रिसेंटली एरावत जो इंपॉर्टेंट सुपर कंप्यूटर देखने को सामने आया था, वो आप याद रखें, one of the strongest and fastest Airavat super computer from India. तो रिसेंटली हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने तीन रुद्रा सुपर कंप्यूटर्स इनॉग्रेट किए। डिटेल जहाँ जहाँ इंपॉर्टेंट है वो हर स्लाइड में आपको मिलती रहेगी। आगे बढ़ते हैं। DRDO, defence research and development organisation, DRDO and किस ऑर्गेनाइजेशन ने, किस आईआईटी ने मिलके bullet proof jackets, light weight है बेसिकली, जो, अ, हाई एनर्जी को डिफीट करेंगे। You know, हमारे Indian army personnels and different security forces के लिए ये इंपॉर्टेंट है। काफ़ी हाई यू नो हीट में भी उनको ये पहनना पड़ता है, but with this advance light weight bullet proof jacket तो वो थोड़ा बहुत बेटर रहेगा। तो किस किस ने बनाया? डीआरडीओ ने बनाया मिलके किसके साथ? आईआईटी दिल्ली के साथ। ये आपको याद रखना है। About DRDO, doctor Samir V Kamat DRDO के चेयरमैन हैं एंड आईआईटी दिल्ली ने मिलके ये बनाया, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, ये डिटेल हर स्लाइड में आपको इंपॉर्टेंट मिलेगी, पीडीएफ से एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा, ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। बुक खाकी में साहित्य प्रज्ञा, ये एक बुक है बेसिकली, इसको लॉन्च किया गया उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा। इसमें ये पूछ रहा है कि ये बुक किसके द्वारा रिलीज किया गया। नाउ इंपॉर्टेंट पॉइंट कि इस बुक के ऑथर कौन है एंड इसमें बेसिकली लिखा क्या गया। This book has been written by the former director general of Uttarakhand Anil Rautri. Anil Rautri के द्वारा ये बुक लिखी गई है एंड उनके you know basic experience as an I I S officer जो भी एक्सपीरियंस है उन्होंने इस बुक में मेंशन किया है, तो ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। Recently who has won the maiden international billiards and Shooting Federation snooker International Billiards Billiards and Snooker Federation World Red Title 2024 ये किसने जीता है ये आपको बताना है। सो आपको स्ट्रेट अवे याद रखना है, this has been won by Kamal Chawla. Option number C is the correct answer for this question. And ये रिसेंटली कहाँ पे हुई है ये भी आप याद रख सकते हो। पाकिस्तान के अजहत इकबाल को इन्होंने हराया, मंगोलिया में ये टूर्नामेंट हुई है, International Billiards and Snooker Federation. Okay, ये आप याद रखें। According to the 2024 Asia Power Index, which country has officially overtaken Japan as the third most powerful country in the Asia? Uh, you know, Asia का तीसरा ऑफिशियली बन चुका है, ये है जी हमारा इंडिया। अगर मैं तीन पावरफुल कंट्रीज आप एशिया के अगर मैं आपको बताऊं, आगे जी USA world wide, China third number पे हमारा इंडिया, हमने जापान को अभी ओवरटेक किया एंड थर्ड हम बन चुके हैं। एशिया पावर इंडेक्स का ही रिपोर्ट है। ओके, ये आपको याद रखना है। Which country launch its first comprehensive multi-omics cancer data portal? ये पोर्टल लॉन्च किया to enhance research and treatment efforts for the cancer. Cancer के खिलाफ लड़ने के लिए, उसकी रिसर्च को इन्हांस करने के लिए कंप्रीहेंसिव एक कैंसर डेटा पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? So this has been launch recently by our country, that is India. ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। ओके, ये डिटेल आपको मिलेगी। Which country और ये क्रिकेटर हैं शाकिब अल हसन, इन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस किया। स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको याद रखना है किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, he is from Bangladesh. अभी इन्होंने रिसेंटली अपनी रिटायरमेंट अनाउंस किया। मैं daily current affairs भी हमारे चैनल पे अपलोड करता हूँ, तो आप अगर वैसे वो भी वॉच करें DAILY तो वो भी आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। फिर आप जब मंथली करेंगे तो चीज़ें आपके लिए ऑटोमेटिकली ईजी रहेंगी, रिवाइज करने में आपको ज़्यादा बेटर लगेगा। Recently India and which country will joint setup the world first multi material chip fabrication unit in India? ये यूपी में सेटअप किया जाएगा, वर्ल्ड का first multi multi material chip fabrication India and USA ये करेंगे मिलके। So option number D is the correct answer. And India में कहाँ पे ये होने वाला है? बेसिकली इसे ये इंडिया में ही बनेगा, इंडिया में बनेगा ये यूपी में। ओके, इसे यूपी के सेटअप यूपी में किया जाएगा एंड इस फैब्रिकेशन यूनिट का नाम रखा गया शक्ति। ये भी आप ज़रूर याद रखें, ये डिटेल एक्सप्लेनेशन में सब चीज़ें आपको मिलेंगी। Which state launch new scheme जिसका नाम है सीएम सात to support the meritorious student for higher education. Per month five thousand rupees दिया जाएगा मेरिटोरियस स्टूडेंट्स के लिए। पर डिस्ट्रिक्ट, हर डिस्ट्रिक्ट से टू हंड्रेड बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा। ये स्टेट ये अनाउंस किया गया रिसेंटली त्रिपुरा द्वारा, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। Which state Mankadia community, ये मनकाडिया कम्युनिटी है बिकेम the sixth, ये पी वी टी का मतलब है you know जो पर्टिकुलरली वर्नरेबल ट्राइबल ग्रुप हैं, इन्हें habitat right our forest, basically इनकी लाइवलीहुड डिपेंडेंसी ही पूरी फॉरेस्ट पे रहती है, तो इनको कुछ फॉरेस्ट फॉरेस्ट राइट्स दिए जाते हैं। मनकाडिया ट्राइब को रिसेंटली मिला। ये कौन सी स्टेट से बिलोंग करती है ये ट्राइब? तो ये स्टेट है उड़ीसा, जहां आपको ये ट्राइब देखने को मिलेगी। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये कम्युनिटी के लोग कौन से स्टेट में आपको देखने को मिलेंगे, तो ये आपको याद रखना है उड़ीसा।
अंत्योदय दिवस हम हर साल ऑब्जर्व करते हैं 25 September को। आपको बताना है कि इस दिन किसकी बर्थ एनिवर्सरी को मार्क किया जाता है। सो, ये हैं जी हमारे Pandit Deendayal Upadhyay. Option number B is the correct answer. 2014 से इसकी शुरुआत की गई थी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा इसको इसकी स्टार्ट की गई थी 2014 से। ओके, तो ये आप याद रखें, अंत्योदय दिवस हम पंडित दीनदयाल उपाध्याय की बर्थ एनिवर्सरी पे ऑब्जर्व करते हैं। आज गांधी जयंती भी आप लोग जानते हो, लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म दिवस भी है, जो हमारे देश के तीसरे प्रधानमंत्री थे। जय जवान जय किसान उनका नारा था। The seventh edition of global aerospace summit ये स्टार्ट हुई है रिसेंटली, ये हो भी चुकी है, तो कहाँ पे हुई है ये आपको बताना था। तो इसका ये हुई है इस एडिशन 2024 का edition, seventh edition Abu Dhabi UAE में। स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको इसको याद रखना है। फर्दर डिटेल्स जैसे मैं हर बारी बता रहा हूँ आपको एडिशनल मिलती रहेगी। Where were the forty first Indian Coast Guard commanders conference inaugurated by Rajnath Singh? तो इसका इनॉग्रेशन कहाँ पे किया हमारे प्राय हमारे you know defence minister Rajnath Singh द्वारा? तो इसको इनॉग्रेट किया गया था हमारी कैपिटल न्यू दिल्ली में। That is commanders conference 2024, ये फोर्टी फर्स्ट एडिशन है Indian coast guard commander conference, ये आप याद रखें। Recently Maharashtra state cabinet has approved the renaming of which port as Jagat Guru Sant Tukaram Maharaj Pune international airport. तो किस एयरपोर्ट का नाम बेसिकली अभी प्रपोज किया है, अप्रूव किया है, किसका रखा जाएगा? पुणे एयरपोर्ट का नाम चेंज किया जाएगा। स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको याद रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which country will host the climate conference that has decided to launch a new climate fund to finance climate action in the developing countries? तो कौन सा country climate conference you know ये होस्ट करने जा रहा है? इसका जो करेक्ट आंसर है जी option number A Azerbaijan. Azerbaijan याद रखें। एडिशनली वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको याद रखना है, कॉप ट्वेंटी नाइन इस क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट है। कॉप ट्वेंटी नाइन कौन सा कंट्री होस्ट करेगा जो ग्यारह से बाईस नवंबर के बिटवीन होने वाला है? अगेन अजरबैजान, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखें। ये क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं जरूर देखने को मिलेगा कि कॉप ट्वेंटी नाइन जो समिट है ये इस बारी का कहाँ हुआ है, टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का किसने होस्ट किया, तो अजरबैजान इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ओके, ये आप याद रखें। Next is India's first C O two to methanol pilot plant will be setup in which city? तो कहाँ पे इसे सेटअप किया जाएगा? ये carbon dioxide to methanol pilot plant इसे सेटअप किया जाएगा इंडिया का, ये फर्स्ट है basically. This will be setup in Pune, ये आपको याद रखना है। Who will become the new managing director and you know CEO of Federal Bank? तो इस किसे बनाया गया ये आपको याद रखना है। के वी एस मेनन जो बने हैं new director and CEO of you know Federal Bank, ये आपको याद रखना है। About this bank, Aluva Kerala में इसके हेडक्वार्टर्स है, सिंपल सा आपको याद रखना है। Rising star Pratiksha Rai selected for the prestigious Eklavya Puraskar award 2024। तो ये आपको बताना है कि किस स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं। She belongs to swimming, swimmer रही है। Okay, Who was recently elected as the president of Sri Lanka? Sri Lanka के न्यू प्रेसिडेंट अभी रिसेंटली इलेक्ट हुए, इनका नाम आपको बताना है। सो, इनका नाम है अरु Anura Kumara Dissanayake. Option number B is the correct answer for this question. Who has won the women single title at Polish International Badminton Championship 2024? ये टूर्नामेंट किसने जीती है? ये जीती है हमारी अनमोल खरब ने। ओके, ये बैडमिंटन चैंपियनशिप रिसेंटली ये हुई है, ये पोलैंड में हुई है, ये इन्होंने जीती है। ओके, ये आपको याद रखना है। Who has become the sixth Indian fast bowler and the 10th overall to claim 400 wickets in international cricket matches? तो ये बने हैं recently Jasprit Bumrah. Okay, who has launched the Clean the Beach campaign in 2024 in Mumbai? ये हमारे you know environment minister Bhupendra Yadav द्वारा ये campaign that is Clean the Beach campaign 2024 Mumbai में इसको लॉन्च किया, रिसेंटली स्टार्ट किया गया, ये आपको याद रखना है। Who will launch an online vaccination management portal UWIN? You know जितने भी वैक्सीन्स लगती हैं for the pregnant womens, for the newborns, तो पूरा पूरा का डाटा, पूरा डाटा इसमें मैनेज किया जाएगा, इसे चेक किया जाएगा। तो ये एक पोर्टल बेसिकली यूविन इसका नाम रखा गया, इसे अभी recently prime minister Narendra Modi द्वारा इसे लॉन्च किया गया, ये आपको याद रखना है। Who has been recently appointed as the new director of National Crime Records Bureau NCRB के न्यू डायरेक्टर अभी रिसेंटली किसे बनाया गया? तो ये बने हैं रिसेंटली आलोक रंजन, ये आप याद रखें, स्ट्रेट फॉरवर्ड। हेडक्वार्टर्स आपको न्यू दिल्ली में मिलेंगे। किसे you know most prolific actor in Indian film industry Guinness World Record में अभी रिसेंटली इनको नामित किया गया। इन्होंने काफ़ी डिफरेंट फिल्म्स में काम किया, इनका नाम है Chiranjeevi. Option number C is the correct answer. अभी recently most prolific Indian you know Indian actress in the Guinness World Record में इनका नाम दर्ज हुआ एंड इन्होंने अराउंड 537 सॉन्ग्स में काम किया, 156 फिल्म्स में काम किया और his life you know career of 45 years. Singapore Grand Prix 2024 ये किसने जीता है रिसेंटली? तो ये जीता लैंडो नॉरिस ने। Option number D is the correct answer for this question. आगे बढ़ते हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एड्रेस किया है basically United Nation General Assembly को। तो ये कहाँ पे किया है बेसिकली? ये ऑफिशियल इंडिया को रिप्रेजेंट हमारे external affair minister S Jaishankar ने किया। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने भी इसमें एड्रेस किया। तो ये कहाँ पे किया था जी? ये किया था न्यूयॉर्क में। ओके, तेईस September 2023 New York, option number C इसका करेक्ट आंसर रहेगा। Okay, who has won the Duleep Trophy 2024? ये स्पोर्ट्स ट्रॉफी क्रिकेट मैच होता है basically, cricket Duleep trophy directly आपसे पूछता तो किसने जीता? ये इंडिया ए ने ये ट्रॉफी जीत लिया। ये स्टेट फॉरवर्ड आपको याद रखना है, इंडिया ए द्वारा ये जीती गई है। क्वाड लीडर समिट इन 2024 किसने अटेंड की है बेसिकली हमारे इंडिया की तरफ से? तो ये this has been attended by our again हमारे prime minister Narendra Modi ji. Okay, ये आपको याद रखना है। क्वाड कंट्रीज़ आपको बेसिकली पता होनी चाहिए, क्वाड चार कंट्रीज़ हैं। ओके, अगेन मैंने आपको कई बारी बताया, let's see कि कितने लोग मुझे इसमें इसका आंसर मुझे बताते हैं। दो कंट्रीज़ मैं आपको बता देता हूँ, इसमें ऑस्ट्रेलिया आपको मिलेगा, जापान मिलेगा, इंडिया मिलेगा। फोर्थ कंट्री आप मुझे बताइएगा कौन सा कंट्री है जो क्वाड कंट्रीज़ बनाता है, चार कंट्रीज़ है।
Which city will host the 25th edition of International Film Festival Film Festival Awards? ये मार्च 2024 में होंगे। कौन सा सिटी होस्ट करेगा? ये करेगा जी जयपुर होस्ट करेगा। ये 25 की बात कर रहा है। अगर मैं 24 का पूछूं तो कौन सी सिटी ने, कौन सी कंट्री ने होस्ट किया है? ओके, अगर मैं ट्वेंटी फोर्थ पूछूं तो करेक्ट आंसर होगा उसका अबू धाबी, लेकिन ट्वेंटी फिफ्थ हमारे इंडिया में होने वाले हैं, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। The first ever tri services future warfare course इसे लॉन्च किया गया किस कंट्री द्वारा? You know इसे लॉन्च किया गया हमारे इंडिया द्वारा। India is the correct answer. Basically इसका प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या है? You know जो भी विद द टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट्स, जो modern technology, so no you know all Indian tri services को बेसिकली इसमें इंक्लूड किया जाए टू नो अबाउट ना you know जो फ्यूचर एक्सेप्शनल जो अभी हम टेक्नोलॉजी में एड ऑन हो रहे हैं उन सब चीज़ों को इसमें रूबरू कराने का बेसिक ऑब्जेक्टिव इसका रहता है। ओके, अब इसमें याद आपके क्या रखना है, ये किसकी चेयरमैनशिप के अंडर हुआ है? जो हमारे इंडिया के सी डी एस हैं right now general Anil Chauhan, ये आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड याद रखना है। Recently the cancer moonshot initiative इसे लॉन्च किया गया to reduce the burden of cancer in the Indo Pacific region. ये रिसेंटली स्टार्ट किया गया, लॉन्च किया गया by Quad countries. Quad countries चार हैं, ये मैं आपको बता चुका हूँ। ओके, फोर क्वाड कंट्रीज द्वारा। आगे बढ़ते हैं, इंडियन चार कंट्रीज कौन सी हैं? India, Australia, Japan and USA, चार कंट्रीज है। In which state the world tallest bamboo tower इसे इनॉग्रेट किया गया, वर्ल्ड का टॉलेस्ट बैम्बो टावर है, इसे रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया छत्तीसगढ़ में। 140 फीट इसकी टॉल, इसकी जो हाइट है ये आपको याद रखना है, इसे बैम्बो से बनाया गया। क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इनके लिए स्पेशल ऑनर कॉइन लॉन्च किया गया बाय द कंट्री, जो इनकी कंट्री है पोर्तुगीज। तो मैं थोड़ी स्पीड में भी करूँगा चीज़ें, ताकि जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो मैं इन डिटेल बता रहा हूँ, बाकी चीज़ें आप रिवाइज भी कर लीजिएगा। आपको टेलीग्राम पे NEXT EXAM IQ आप जब ज्वाइन करेंगे टेलीग्राम पे सर्च करके, तो डायरेक्टली आप ज्वाइन कर सकते हो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से, पीडीएफ वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। वाइट रेवोल्यूशन, वाइट रेवोल्यूशन किसके रिलेटेड है? रिलेटेड टू डेयरी प्रोडक्ट्स। तो ये वाइट रेवोल्यूशन 2.0 इसे लॉन्च किया गया to enhance the dairy productivity. So इसे हमें हमारे प्राइम हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह द्वारा इसे लॉन्च किया गया था रिसेंटली, आपको याद रखना है। ओके, नदी उत्सव इसे लॉन्च किया गया recently, you know to aware people about the importance of river. इसे इनॉग्रेट किया गया कहाँ से? ये इनॉग्रेट किया गया था हमारी कैपिटल न्यू दिल्ली से। ओके, ये फिफ्थ एडिशन है नदी उत्सव का। Which company has became number one in one, ये हमारे इंडिया में ही इसके हेडक्वार्टर्स हैं, नोएडा में इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे in the world best companies 2024 list of Times magazine. तो ये हम बात कर रहे हैं एच सी एल टेक्नोलॉजीज, जो हमारी ये, ये कंपनी है, इसमें among the best companies headquarters in India ये नामित हुई एच सी एल टेक्नोलॉजीज, आपको याद रखना है। Okay, Miss India world wide 2024 कौन बनी है? ये हैं जी ध्रुवी पटेल, इनका नाम आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। ये अभी इंडियन ओरिजिन की है, from USA right now, she is in USA. Who has been appointed as head coach कौन बने हैं हमारे इंडियन वुमेन फुटबॉल टीम के? तो ये बने संतोष कश्यप, ये आपको याद रखना है। Option number B is the correct answer for this question. Okay, कुछ आंसर्स मार्क्ड हैं, don't worry. In which state The University of Melbourne, University of Melbourne Australia से लॉन्च करेगा इट्स फर्स्ट ग्लोबल सेंटर। तो ये सेटअप करेगा ऑस्ट्रेलिया का यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ मेलबोर्न कहाँ पे, हमारे इंडिया में सेटअप करेगा इट्स फर्स्ट ग्लोबल सेंटर कहाँ पे, हमारी कैपिटल न्यू दिल्ली में। For the people you know basic objective क्या रहेगा, to you know to increase the engagement with the local students, government officials and the educational partner, to enhance you know आपस में एक रिलेशन भी इंक्रीज होंगे and enhance the you know globally अगर चीज़ें हम टेक्नोलॉजी का सेक्टर हो या डिफरेंट एजुकेशन सेक्टर्स में हम मिल के काम कर पाएँ, this is the main objective, ये आपको याद रखना है। इंडिया ने you know men's hockey championship trophy जीत ली है फिफ्थ टाइम। तो ये आपको बताना है कि इंडिया ने किसको हराया था, तो इंडिया ने हराया फाइनल में चाइना को, ये आपको याद रखना है। एंड ये चाइना ही नहीं होस्ट किया था एंड हमने चाइना में जाके चाइना को हरा दिया, ये आपको याद रखना है। ये हॉकी की बात कर रहे हैं। Best actor award critics at South Indian International Movie Award 2024 किसे दिया गया, तो ये दिया गया ऐश्वर्या राय को, ये आपको याद रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Union cabinet approved one nation one election, you know एक राज्य एक नेशन एक कंट्री एक ही इलेक्शन, ये बेसिकली एक कोशिश चल रही है बेसिकली। तो आपको बताना है इस कमेटी का हेड कौन बनाया गया, तो इसे कमेटी के जो हेड बने हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद, ये आपको याद रखना है। Okay, who has become the first Pakistani women, ये पाकिस्तानी वुमेन है जिन्हें नॉमिनेट किया गया to the ICC international panel of development umpires, तो इनका नाम है सलीमा इम्तियाज़, वेरी इंपॉर्टेंट, ये नाम आप याद रख लीजिएगा, ज़रूर आने वाले एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। You know equal price दिया जाएगा मेंस एंड वुमेंस को, अभी रिसेंटली जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आ रहा है वुमेंस का, तो you know इक्वल प्राइस दिया जाएगा, चाहे मैन जीते या वुमेन जीते, इक्वल प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो रिसेंटली आईसीसी द्वारा अनाउंस किया कि आईसीसी का अभी डायरेक्ट चेयरमैन कौन है, वो है जय शाह, ये आपको याद रखना है। ओके, जो अभी women's T twenty world cup आने वाला है यूएई में, तो ये बेसिकली इसमें यहाँ से स्टार्ट भी हो जाएगा। You know after the approval of moon and Mars mission, हमने मून एंड मार्स मिशन किया। कौन सा मिशन इंडियन गवर्नमेंट अप्रूव करने जा रही है, वीनस मिशन। अब वीनस मिशन हम करने वाले हैं, ओके, ये आपको याद रखना, द वीनस ऑर्बिटर मिशन हम इसे लॉन्च करेंगे, you know to you know conquer Venus as well. 2028 में इसे शेड्यूल किया गया, बेसिकली कंप्लीट करने की इसमें बात की गई है। कौन सा कंट्री बना है जिसने लेप्रेसी को वर्ल्ड वाइड यानी एक सिग्निफिकेंट माइलस्टोन इन अचीव किया, डब्ल्यू एच ओ द्वारा इसे you know इसे you know इसको ऑथराइजेशन दिया गया to declare that country as a leprosy free. So leprosy काफ़ी you know एक आपका एक डिजीज़ है जो स्किन रिलेटेड डिजीज़ है, तो इसको बेसिकली अभी हमने एलिमिनेट किया है बेसिकली। तो यही आपको बता रहा है कौन से कंट्री द्वारा इसको डिलीट एलिमिनेट किया गया, this country is Jordan. Okay, आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी आपको ज़रूर देखने को मिलने वाला है जॉर्डन का। पोर्ट ब्लेयर का न्यू नाम रखा जाएगा, बेसिकली होम मिनिस्टर द्वारा डिसाइड किया by the ministry of home affairs, तो नया नाम रखा जाएगा Shri Vijaypuram. Very important question, again mark कर लीजिए, ये क्वेश्चन आने वाला है किसी एग्जाम में।
Which scheme will benefit, इस स्कीम के बेनिफिट्स को एक्सटेंड किया गया अप टू सेवेंटी ईयर्स। पहले सत्तर साल के अंडर अंडर ये नहीं दिया जाता था, यानी कि सत्तर साल के बाद नहीं दिया जाता था ये, you know Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की बात करने, इसमें सालाना पाँच लाख का इंश्योरेंस मिलता है। नाउ इसे एक्सटेंड किया गया अप टू सेवेंटी ईयर्स। अब सेवेंटी ईयर्स के अबो भी जो सीनियर सिटीजन है उनको भी इस योजना का लाभ मिलेगा। सो इसका जो करेक्ट आंसर है 2018 में इसकी शुरुआत की गई थी, A option number that is Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, ये आप याद रखें। टाइफून यागी, ये इसने different countries Vietnam, you know Laos, Myanmar, काफ़ी कंट्रीज़ में लोगों को काफ़ी ज़्यादा इसमें you know काफ़ी नुकसान भी हुआ है। तो ये किस सी में आया था? ये साउथ चाइना सी से यहाँ ओरिजिनेट हुआ था। Maharashtra government is going to establish a tribal university in which city? तो ये कहाँ पे सेटअप करने जा रही है? ये करने जा रही है नासिक में। सीताराम येचुरी, इनकी इनकी डेथ हुई है रिसेंटली। आपको बताना है कि किस पॉलिटिकल पार्टी के जनरल सेक्रेटरी थे, तो ये थे जी Communist Party of India, option number D इसका करेक्ट आंसर है। Government has launch the Rangeen Machhli app to meet the needs of which sector? इसमें जो हमारी ऑर्नामेंटल फिशरीज सेक्टर हैं, you know fish fisheries sector को इन्हांस करने के लिए इस ऐप का नाम क्या है? रंगीन मछली। इसे रिसेंटली स्टार्ट किया गया है ऑर्नामेंटल फिशरी सेक्टर्स को इन्हांस करने के लिए। ओके, ये आपको याद रखना है। यूनियन मिनिस्टर ऑफ फिशरीज कौन है? राजीव रंजन, इनका नाम भी आप याद रखें। Who has won the Singapore Literature Prize for the her book Nine Yard Sarees? तो ये अवार्ड किसे दिया गया for the book, for this literature award है Singapore literature award nine yard sarees, तो ये दिया गया प्रसंति राम को। Option number D is the correct answer for this question. Which country has been authorized to join BRICS New Development Bank? So which country has been authorized? This country is Algeria. ये आपको याद रखना है। Okay. Which country has recently banned social media for the children below the age of 16 years? So 16 साल से कम के बच्चों के लिए बेसिकली इसको बैन किया गया this social media. So this has been done by Australia. Okay, ये आप याद रखें। President Draupadi Murmu has represented the National Florence Nightingale Award. ये अवार्ड किस कैटेगरी में दिया जाता है, किस कैटेगरी के अचीवमेंट के लिए? तो this award has been given in the category of nursing. Florence Nightingale ये इंपॉर्टेंट है, जो नर्स थी, you know first nurse of independent India आप कह सकते हो, तो वो आपको याद रखना है। तो ये अवार्ड की शुरुआत की गई थी, ये हाईएस्ट नेशनल अवार्ड माना जाता है in the field of nursing. हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने रिसेंटली कौन से edition of international conference on global hydrogen इसे इनॉग्रेट किया था recently? This was the second edition and इसे लॉन्च किया गया था recently by our prime minister Modi in New Delhi. Okay, ये conference in national you know conference international conference थी on green hydrogen. All India official language conference will be organised in which city? ये कहाँ पे से ऑर्गेनाइज किया गया? फोर्टीन September को, जिस दिन हम नेशनल हिंदी डे ऑब्जर्व करते हैं, तो न्यू दिल्ली से इसकी शुरुआत की गई थी, ये आपको याद रखना है। Okay, आगे बढ़ते हैं। जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज अल नजा, ये एक्सरसाइज किस किस कंट्रीज़ के बिटवीन होती है? ये होती है between India and the country is Oman, ये आपको याद रखना है। एंड ये एडिशन जो रिसेंटली हुआ है ये हुआ है जी 13 से लेकर 26 September के बिटवीन, ये ओमान में हुआ है, ये भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। In which Indian city the Man Asia Hockey Championship trophy will be held from 8 to 17 September. तो ये कहाँ पे हुआ है? क्या इंडियन सिटी में हुई है? No, it is not held in Indian city. तो ये चाइना में हुआ है, हुलनबुर चाइना में, एंड इंडिया ने चाइना को ही हराया था फाइनल में, तो ये टाइटल हमने जीत लिया, ये आपको याद रखना है। ओके, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। What is the name of the ship based missile जिसे रिसेंटली डिज़ाइन किया गया टू इनकाउंटर एरियल थ्रेट्स, इसे टेस्ट किया गया रिसेंटली, इसका नाम क्या रखा गया? इसका नाम रखा गया V L S R SAM, ये आपको याद है वी एल एस आर सैम, इसको आप शॉर्ट फॉर्म में बोल सकते हो। इसका रिसेंटली सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। इसे बेसिकली परीक्षण इसका कहाँ से किया गया? Chandipur off coast in Orissa, इसका उड़ीसा से इसका इसको परीक्षण किया गया इसका। युद्ध अभ्यास 20वां एडिशन जो इंडिया एंड यूएसए के बिटवीन होता है, ये आपको बताना है ये 20वां एडिशन कहाँ पे कौन सी इंडियन स्टेट से शुरुआत हुई थी? राजस्थान। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये एग्जाम में आपको देखने को जरूर देखने को मिलेगा। 9 से लेकर 22 September के बिटवीन ये अभ्यास स्टार्ट हुआ था between India and USA. Which state inaugurated the first silicon carbide facility to aim aiming to boost the semiconductor production? Semiconductor production को बूस्ट करने के लिए सिलिकॉन कार्बाइड फैसिलिटी स्टार्ट किया गया। कहाँ पे स्टार्ट किया गया? This has been started in Orissa, ये आपको याद रखना, उड़ीसा के भुवनेश्वर में। Crown of you know Abu Dhabi prince जो अभी रिसेंटली इंडिया में इन्होंने विजिट किया था September month में, इनका नाम आपको बताना है Sheikh Khalid bin Mohammed bin Zayed Al Nahyan, option number B is the correct answer, ये याद रखें, इंपॉर्टेंट है। Okay, which country will host Quad summit? Again ये क्वेश्चन आ रहा है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कौन सा कंट्री होस्ट करने जा रहा है फॉर दिस एडिशन 2024? तो ये होस्ट करेगा जी यूएसए। ओके, तो नेक्स्ट ईयर हम इंडिया, हमारा इंडिया इसे होस्ट करेगा, वो भी आप ज़रूर याद रख लीजिएगा। ओके, 2025 में इंडिया होस्ट करेगा, लास्ट ईयर जापान ने होस्ट किया था। वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे का थीम क्या रखा गया? इस बारी का जो थीम रखा गया changing the narrative on suicide, option number C is the correct answer for this question. हर साल 10 September को world suicide prevention day observe किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। सीएम किसान योजना ये किस राज्य द्वारा स्टार्ट किया गया? कालिया स्कीम के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, उसी को बेसिकली रीलॉन्च किया गया with the new initiatives, new additions. So this has been done by Orissa सरकार, उड़ीसा स्टेट गवर्नमेंट द्वारा स्टार्ट किया गया। ये आपको याद, इसी स्कीम को हम कालिया स्कीम बोलते थे। Which of the following launch India's first health insurance policy in Braille? You know जो विजुअली हैंडीकैप्ड होते हैं, विजुअली इम्पेयर्ड होते हैं, प्रॉपरली देख नहीं सकते, लिख नहीं सकते, उनके लिए ये policy, health insurance policy start किया गया है for the Braille peoples, you know. तो this has been started by the Star Health and Allied Insurance, ये आपको याद रखना। ब्राइल कीबोर्ड भी है एक हमारा टॉक बैक, जो लोग विजुअली इम्पेयर्ड होते हैं उनको हेल्प करता है वो, ये आपको याद रखना है। You know which union minister has been included in the Times magazine list of most influential people in artificial intelligence? Anil Kapoor का भी नाम आया इनमें, इस लिस्ट में। तो अगर यहाँ पे यूनियन मिनिस्टर पूछ रहा है तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, जो minister of electronics and IT technology हमारे अश्विनी वैष्णव, इनका नाम आपको ज़रूर ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Which major sporting event India is planning to bid for? तो इंडिया इसमें बिड कर रहा है, इंडिया होस्ट भी कर सकता है इसे। तो ये बात करें youth Olympics 2030 and summer Olympics 2036। Option number B is the correct answer for this question, ये आपको याद रखना है। ओके, हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर कौन है? डॉक्टर मानसुख मांडविया, ये आपको याद रखना है। फर्स्ट इंडियन जो इलेक्ट हुए हैं as a president of Asia, you know Asia Asian Olympic Council, तो इनका नाम है रणधीर सिंह, ये याद रखें, important question. Okay, which of the following has achieved the first place place in the Union Environment Ministry Swachh Vayu Survekshan 2024? कौन सी सिटी ने नंबर वन पोजीशन लिया under this Swachh Vayu Survekshan? So this has been released by the you know Environment Ministry. This this city is Surat city from Gujarat, ये आपको याद रखना है। According to the new study, एक recent recently study की गई University of Leeds, which of the following has emerged as the largest contributor of plastic population? तो प्लास्टिक पॉपुलेशन में लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर हमारा India recently according to the recent report, ये आपको याद रखना है। आपको इसको कंट्रोल करना है basically, we have all together to do, otherwise not a single person is able to control. अगर हम जॉइंटली कुछ नहीं करेंगे तो we can't do anything. The country's first Vande Bharat you know Namo rapid train इसका नाम रखा गया, इसे इनॉग्रेट किया गया किस इंडियन सिटी में? तो इसे रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया in Gujarat. Okay, option number D C is the correct answer. Gujarat से इसे इनॉग्रेट किया गया। भुज रेलवे स्टेशन से इसे इनॉग्रेट किया गया by our prime minister Narendra Modi, जो भुज से अहमदाबाद के बिटवीन इसे इनॉग्रेट किया गया। Biggest tourist centre of Uttar Pradesh कौन बना है recently? You know Ayodhya, Ayodhya Ram मंदिर बना है, तो सारे रिकॉर्ड ब्रेक किए क्योंकि राम मंदिर की वजह से काफ़ी टूरिस्ट इसे देखने को मिले in the first six months of 2024। ग्यारह crore domestic and foreign tourist इसने अयोध्या में विजिट किया, तो अचीव्ड you know काफ़ी इंपॉर्टेंट है and largest biggest tourist centre of Uttar Pradesh बन चुका अयोध्या। ज़ंस्कार फेस्टिवल कौन सी स्टेट या यूटी में सेलिब्रेट किया जाता है? To depict the culture tradition of that UT, that is Ladakh. Ladakh ही आपको याद रखना है। Option number D is the correct answer. The Union Cabinet has approved the PM E Drive scheme. ये स्कीम क्या है बेसिकली? ये स्कीम है to you know Ministry of Heavy Industries द्वारा अप्रूव किया गया to to increase the electric mobility in India. इसके मिनिस्टर एच डी कुमारस्वामी आपको याद रखना है, Ministry of Heavy Industries PM E Drive scheme. Okay, option number B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस मिनिस्ट्री के तहत इसे लॉन्च किया गया। किसे प्रेसिडेंट बनाया गया इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का रिसेंटली? तो ये बने हैं Tayyab Ikram. Option number D is the correct answer for this question. Which city will host Irani Cup 2024 first October से इसकी शुरुआत हुई है, तो इसे होस्ट करेगा जी यूपी की capital Lucknow. Irani Cup is related to cricket, ये आप याद रखें। Automotive successful test of light tank Zorawar का परीक्षण रिसेंटली किया है डीआरडीओ द्वारा। डीआरडीओ you know light tank है बेसिकली, इसे you know हमारे लिए अगर सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। जोरावर इसका नाम रखा गया, डीआरडीओ द्वारा इसका परीक्षण किया गया। सुमित अंटिल, इन्होंने रिसेंटली you know आपको ये बताना है कि इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है किस इवेंट में, किस स्पोर्ट्स से ये बिलोंग करते हैं सुमित अंटिल, जिन्होंने रिसेंटली इन्होंने गोल्ड जीता है। तो इन्होंने ये स्पोर्ट कौन सा स्पोर्ट्स है इनका, ये है जेवलिन थ्रोअर। इन्होंने रिसेंटली पैरालंपिक में अभी रिसेंटली गोल्ड मेडल जीता है। Which country will host the ICC World Test Championship year 2025? कौन सा कंट्री से होस्ट करेगा? तो ये करेगा England. Option number C is the correct answer. Exercise Varun ये 2024 between India and French navies ये हुई है रिसेंटली। ये कहाँ पे कंडक्ट हुई है, किस लो, किस लोकेशन पे? So correct answer is Mediterranean Sea, ये आपको याद रखना है। सेकेंड से फोर्थ September के बिटवीन हुई है। Aparajita bill recently you know जो डॉक्टर के साथ इंसिडेंट्स हुआ था वेस्ट बंगाल में रिसेंटली, तो ये anti rape bill Aparajita bill अभी इसे लॉन्च किया गया है, you know state assembly द्वारा पास किया गया। So this bill is is from West Bengal, ये आपको याद रखना है। एंटी रेप बिल है ये, आपको इसको याद रखना है। नीतीश कुमार ने गोल्ड मेडल कौन सा इन्होंने बेसिकली मेडल जीता, गोल्ड मेडल जीता इन पैरालंपिक्स। तो आपको ये बताना था कि ये किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं, कौन सी you know इनका रिलेटेड फील्ड क्या, तो ये हैं जी बैडमिंटन प्लेयर नीतीश कुमार, ये आप याद रखें। How many teachers from ना ग्लोबली, इंडिया की तरफ से, नॉट ग्लोबली, नेशनल वाइड अगर हम बात करें, नेशनल टीचर्स अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया। टोटल कितने टीचर्स हैं? टोटल 50 टीचर्स को सम्मानित किया गया, ये आपको याद रखना है। Which organization launched the Vulture Count 2024 initiative? Which is the organization which has launched this? You know, this has been launched by the World Wildlife Fund Initiative, WWF द्वारा इसे लॉन्च किया गया, you know, to track vulture count 2024, 7 September से लॉन्च किया गया, 6 अक्टूबर तक इसको चलाया जाएगा। What is the theme of the World Coconut Day 2024? Second September को हर साल हम ऑब्जर्व करते हैं। तो इसका जो थीम रखा गया वो रखा गया है coconut for a circular economy, building partnership for maximum life. Option number C is the correct answer for this question. Which state government will build the Vedic 3D museum? कौन सा स्टेट इसे बिल्ड करेगा? This is Vedic 3D museum, तो इसे बिल्ड करेगा जी यूपी का Varanasi. Option number A is the correct answer. Very important question. Oldest swimmer बने हैं जिन्होंने एक सोलो English चैनल को क्रॉस किया है रिसेंटली, तो ये हैं जी, इनका नाम है सिद्धार्थ अग्रवाल, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, सिद्धार्थ अग्रवाल। टीचर्स डे हम ऑब्जर्व करते हैं 5 September को, किसका बर्थ डे होता है जी? ये होता है जी doctor Sarvepalli Radhakrishnan ji. Option number B is the correct answer for this question. First vice president हमारे इंडिया के बने थे। You know, which ministry has won the national award for the e governance, you know gold, इसको गोल्ड अवार्ड दिया गया for the Poshan tracker initiative. तो इस मिनिस्ट्री का नाम है Ministry of Women and Child Development. Option number B is the correct answer for the initiative that is Poshan track initiative, जिसमें पोषण ट्रैक you know initiatives लिए गए थे कि हम ट्रैक कर पाएँ basically what is going on. So this has been you know ministry, इस मिनिस्ट्री को इनॉग्रेट किया गया, ये आपको याद रखना है। इंटरनेशनल डे ऑफ चैरिटी कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? इंटरनेशनल डे ऑफ चैरिटी हम हर साल ऑब्जर्व करते हैं सेवन्थ September को, ये आपको याद रखना है, 7 September को, not seventh, I am so sorry, 5 September को, 5 September को आपको याद रखना है। 5 September को इंटरनेशनल, जिस दिन मदर टेरेसा का बर्थ डेथ एनिवर्सरी होती है, बेसिकली डेथ एनिवर्सरी होती है, not birth, death anniversary Mother Teresa की 5 September को, अगेन रिपीट कर रहा हूँ, 5 September को आपको याद रखना है। ओके, <coughs> आगे बढ़ते हैं। लोरेल पेरिस अनाउंस किसे अपना न्यू ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो ये बनाया आलिया भट्ट को। Okay, United Nation General Assembly को इंडिया को किसने ऑफिशियली रिप्रेजेंट किया? तो इसको हमारे हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जयशंकर द्वारा इंडिया को इसमें इन्होंने रिप्रेजेंट। आगे बढ़ते हैं। In Paris Paralympics 2024 which Indian archer has won the bronze medal in the archery mixed event? तो ये किसने जीता है? ये जीता है शीतल देवी प्लस राकेश यादव। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। Okay, Sheetal Devi is from Jammu and Kashmir, you know she is from Jammu and Kashmir. इनका नाम आप इंपॉर्टेंट है, इनका नाम आप याद रख लीजिए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हालांकि आपको लग रहा हो कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, बट शीतल देवी की वजह से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप याद रखें। First Indian to be elected as the president of Asian Olympic Council, इनका नाम है Randhir Singh. Very important question. On which day International Literacy Day is observe? तो हर साल लिटरेसी डे हम 8 September को ऑब्जर्व करते हैं, eight of September. Okay, CM Kisan Yojana किस रिसेंटली किस राज्य द्वारा स्टार्ट किया गया? तो इसे स्टार्ट किया गया रिसेंटली उड़ीसा सरकार द्वारा। सो गाइज ये थे जी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने बेस्ट हंड्रेड क्वेश्चंस शेयर किए फॉर the September month. उम्मीद करूंगा वीडियो आपको पसंद आए। देखो मैं इसका पीडीएफ भी शेयर करूंगा, मैं daily current affairs आपके साथ शेयर कर रहा हूं, तो मेक it sure कि अगर आप daily current affairs वॉच करें फिर उसके बाद आप मंथली current affair या इस तरीके से वॉच करेंगे तो आपके लिए चीज़ें सिस्टमेटिकली काफ़ी ईजी हो जाएंगी एंड आपको कोई इशू नहीं आएगा। अगर आप सोचते हैं कि एक ही बारी देखो, हालांकि this is alternative कि हमें अगर आप हमने पढ़ा ही नहीं है तो हमें बेस्ट क्वेश्चन ही करने पड़ेंगे, बट I will recommend कि अगर आपके एग्जाम एक दो महीने बाद है या तीन महीने बाद या किसी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आप daily current affair वॉच करने की हैबिट बना लीजिए। Current affair एक पार्ट बनाइए DAILY, जैसे आपको खाना खाना है DAILY, वैसे ही current affair आपको DAILY वॉच करना है। दस से बारह मिनट का हमारा daily current affair का वीडियो रहता है, बट चीज़ें बहुत ज़्यादा देख सीखने को आपको मिलती हैं। This is the way you have to you know strategize your exam preparation. बाकी सब्जेक्ट्स भी काफ़ी रहते हैं, बट current affair को आपको स्पेशल फोकस देना क्योंकि एडिशनली आप चीज़ें काफ़ी ज़्यादा सीखते हो। तो उम्मीद करूंगा वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो के पीडीएफ के लिए Telegram group NEXT EXAM IQ join कर लो, वहाँ से इसका पीडीएफ मिल जाएगा। Thank you guys, take care, see you soon, do like and share and subscribe.